Hello students, welcome to LGI online classes. This is Deepti. आज class six science chapter first source of food topic second है हमारा। तो लास्ट टॉपिक में हमने आपके फूड इंग्रेडिएंट्स बताए, फूड बताया, फूड इंग्रेडिएंट्स बताए, सोर्सेज ऑफ फूड बताया। आज हमारा स्प्राउटिंग आया है। स्प्राउटिंग को हम जर्मिनेशन भी कहते हैं, अंकुरित। अंकुरित जो चने घरों में भी हम लोग करते हैं, कैसे करते हैं अभी हम आपको जस्ट एग्जाम्पल के द्वारा हम आपको बता देंगे। तो सबसे पहले क्या हम पहले पढ़ लेते हैं, रीड कर लेते हैं। They are rich in nutrients and considered as healthy food. Sprouting can be done at home. हम जिसमें ज़्यादा ज़्यादा पोषक तत्व पाए जाते हैं, जिससे हमें भोजन, हमारे भोजन को हम हेल्दी बनाते हैं, वो स्प्राउटिंग होता है। ये ज़्यादातर हम अपने घरों में ही कर लेते हैं। आपको एक चित्र दिख रहा होगा, डायग्राम। ये कब करते हैं, जैसे मान लीजिए आपने अपने घरों में मान कर कैसे करेंगे, कुछ आपने दाल ले ली है या चना ले लिया, तो क्या करें, take some dry green gram and container. I container लीजिए, उसमें आपने सूखे दाल दालें या चने डाल दिए। Wash them the properly, remove dirt and soil, मतलब हम उसको धो लें और उसकी जो मिट्टी है वो निकल जाए। उसके बाद soak them in water for a day, एक दिन के लिए पानी में ही उन्हें डले रहने दें। Next day drain the water, उसको जो जो पानी है दूसरे दिन उस पानी को पूरी तरीके से कम्प्लीटली लीव the seed, पानी से बिल्कुल दूर कर लें उस बीज से, और कंटेनर अनदर अनदर डे, मतलब फिर उस कंटेनर में फिर पानी डाल दें जो दूसरे दिन तक हमारे उसमें सफ़ेद सफ़ेद धागे अंकुरित हो जाएंगे, जिसे हम स्प्राउटिंग कहते हैं। और ये ज़्यादातर हम जब इसको खाएं खाते हैं तो हमारी बॉडी को अच्छा न्यूट्रिएंट्स मिलता है। ओके, ये हमारा स्प्राउटिंग कहलाया। नेक्स्ट हमारा टॉपिक आया है, कल कल हमने पढ़ा था sources, plant of source of food. आज हम पढ़ रहे हैं एनिमल्स, एनिमल्स से प्राप्त होने वाले भोजन के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए आपको चित्र दिख रहा है, एक गाय दिख रही है। गाय से, गाय और जैसे काऊ है, बुफेलो है, गॉट है, तो ये डे, डेयरी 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 मतलब क्या होता है, डेयरी मतलब होता है हमारा जहाँ पर दूध, दुग्धशाला बोल सकते हैं, जहाँ पे दूध की मात्रा ज़्यादा होती है, या जहाँ पर मिल्क, दूध, कर्ड, दही, चीज़, पनीर, चीज़ पनीर, घी, मक्खन, ये सारी चीज़ें प्रोवाइड होती हैं। ये काऊ के द्वारा होती हैं। बफेलो भी ले सकते हैं आप, जिससे दूध प्राप्त होता है। पाउल्ट्री, पाउल्ट्री मीन्स होता है मुर्गी पालन। क्या होता है, मुर्गी पालन भी कह सकते हैं, भेड़ पालन भी कह सकते हैं। मतलब जो जानवर जहाँ पाला जाता है जिस प्रकार से, उसे हम पशुपालन भी बोल सकते हैं। तो जैसे आपको एक चित्र दिख रहा होगा, आपको एक भेड़ का चित्र दिख रहा होगा, सीप का, तो यहाँ पर मीट हो गया, एग हो गया, Meat, egg, goat, sheep and hen. Hen और लिख रहे हैं। अंडा हमारा एग से ही प्राप्त होगा, ना कि गॉट और सीप से। तो कहने का मतलब है मुर्गी पालन कहते हैं, जहाँ पे मुर्गी का अंडा और गॉट का और सीप का मीट मिलता है। तो आपको एक चित्र के द्वारा दिखाया जा रहा है। नेक्स्ट आ रहा है हमारा हनी। हनी मतलब शहद। शहद आपको पता है कौन लाता है, बी मधुमक्खी लाती है, हनी भी। और इसमें क्या क्या हम लोग मिला देते हैं इंग्रेडिएंट्स, शुगर मिल जाता है, वाटर होता है, मिनरल्स होता है, तब कहीं जाकर हमारा हनी मिलता है। हनी कौन लाता है, हनी भी लाती है, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारा आ रहा है सी फूड। सी फूड क्या होता है, समुद्री जलीय जंतु के द्वारा जो भोजन प्राप्त होता है वो हमारा सी फूड कहलाता है। सी फूड में हमारा क्या क्या जाएगा, जिसमें एक्वाटिक फिश मतलब जलीय जंतु में हमारा फिश मछली जाएगी, क्रैब केकड़े जाएंगे, जो ह्यूमन बीइंग इस भोजन को हम मानव जाति के लोग इसको ग्रहण करते हैं, खाते हैं, ठीक है। चलते हैं हम आगे, क्या क्या लिखा है। नेक्स्ट टॉपिक आ रहा है हमारा classification of organism on the basic of food they eat. Classification वर्गीकरण के बारे में जानेंगे। ये भी थी हमारे वर्गीकरण कैटेगरी में रखा गया है। ये कैटेगरी हमारी कितनी है, सिक्स कैटेगरी में हमने इसको रखा है। इसको हम बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं, अब आप लोग ध्यान से सुनिए। मतलब दे ईट भोजन मानव जाति नहीं खाते हैं, इसमें ये केवल जानवर ही खाते हैं, मानव नहीं खाते हैं। ये मानव के अकॉर्डिंग नहीं जाएगा, ये केवल जानवरों में ही जाएगा। Human beings can not they eat, ये केवल प्लांट्स एनिमल्स ही खाते हैं। अब क्या क्या खाते हैं वो जान लेते हैं। चलिए देखिए, पहला क्वेश्चन आ रहा है हर्बीवोरस। हर्बीवोरस क्या है? हर्बी मतलब होता है प्लांट और वोरस मतलब होता है ईटर। घास फूस खाने वाले में क्या आएगा, काऊ है, बफेलो है, गॉड बकरी है। इनके जो दांत होते हैं वो फ्लैट होते हैं, बैक ऑफ the mouth, ये पीछे वाले दांतों से घास को चबाने का कार्य करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आया कार्निवोरस। कार्निवोरस मीन्स होता है हमारा मीट और वोरस मीन्स होता है ईटर। तो कार्नी मीट और वोरस ईटर, जो मांस खाते हैं, केवल मांस खाते हैं, उसमें लायन टाइगर आएगा, लायन टाइगर। अब देखिए, अब सुन लीजिए, पहले हर्बीवोरस में हमने केवल काऊ बफेलो गॉड दिया है, तो आप जैसे आप और कर ले सकते हैं, जैसे हॉर्स है, डियर है, एलिफेंट है, ये जो जानवर हैं ये केवल घास फूस ही खाते हैं, ठीक है। इनके जो दांत होते हैं वो इंसीजर होते हैं। इंसीजर मतलब सामने वाले जो दांत होते हैं वो चप पत्तियों को काटने का कार्य करती हैं और पीछे वाले जो चपटे दांत होते हैं उनसे वो अपना घास फूस चबाने का कार्य करती हैं। कार्निवोरस में हमने आपको कौन कौन से लॉयन और टाइगर दिया, जरूरी नहीं है लॉयन और टाइगर हो, डॉग हो सकता है, वॉल्फ भेड़िया हो सकता है। इनके जो दांत होते हैं वो शार्प होते हैं।
कैसे होते हैं? शार्प होते हैं, एकदम तेज़ धारदार वाले होते हैं, कर्व रेखा में, जैसे ये कैनीज, ये एकदम चीरने फाड़ने वाले दांत होते हैं। और दे च्यू फ्लैश, ये फ्लैश जो मांस होता है, जो जानवरों का जो मांस होता है, जो हड्डियाँ होती हैं, उनको चीर फाड़ कर ये खाने का कार्य करते हैं। इनके भी दांत फ्लैट होते हैं, टीथ एट the back, इनके बैक साइड के दांत जो फ्लैट होते हैं। हर्बीवोरस के पीछे के दांत भी फ्लैट होते हैं, ठीक है। अब आया हमारा ऑमनीवोरस, क्या आ रहा है? ऑमनीवोरस। ऑमनीवोरस क्या है? ऑमनीवोरस क्या है? ह्यूमन बीइंग्स। अब ऑमनीवोरस में ह्यूमन बीइंग्स भी आ जाएगा। वेट, समय हमने क्या बताया आपको, ऑमनीवोरस में ह्यूमन बीइंग्स भी आ जाए, क्योंकि हम लोग भी कभी कभार मांस खा लेते हैं, घास फूस पत्ता गोभी खाते ही खाते हैं। तो ऑमनीवोरस को कहते हैं ऑल ईटर, मतलब जो दोनों ही चीज़ें खा ले। इसमें ह्यूमन बीइंग्स, बियर भालू, रैट चूहा, ये आएंगे। तो रैट चूहा भी हमने बता दिया, ठीक है। ये दोनों जानवर और प्लांट दोनों ही खा लेते हैं। इनके जो दांत होते हैं वो शार्प होते हैं। कार्निवोरस फ्लैट टीथ, इनके भी टीथ फ्लैट होते हैं, जस्ट लाइक हर्बीवोरस के जो दांत थे वैसे ही इनके भी दांत होते हैं। क्या करते हैं, इनकी जो शार्प टीथ होते हैं present the front of mouth, इनके जो सामने माउथ पर ही ऑमनीवोरस फ्लैट दांत पाए जाते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि the mouth can the flat teeth are usually present behind the sharp teeth, मतलब इनके पीछे शार्प टीथ होते हैं और आगे से इनके फ्लैट टीथ होते हैं। सामने इनके फ्रंट पर एकदम शार्प टीथ होते हैं और बैक साइड इनके फ्लैट हो, फ्लैट होते हैं, जिससे ये आराम से किसी भी चीज़ को खा लेते हैं, जिसमें इंक्लूड में ह्यूमन बींग्स, बियर और रैट आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। नेक्स्ट हेडिंग है स्कैवेंजर। स्कैवेंजर का मतलब क्या होता है? स्कैवेंजर मतलब होता है ये सड़ा गला पुराना पुराना सारा खा लेते हैं, मतलब some animal eat dead bodies, ये डेड बॉडीज़ खाते हैं, जिसमें वल्चर, जैकाल, हाइनाज, ये सारी चीज़ें इंक्लूड होंगी। और सबसे इम्पॉर्टेंट है ये हमारे इन्वायरमेंट को फ्रेश करने का कार्य करते हैं, मतलब जो भी सड़ा गला पड़ा होता है ये खा लेते हैं, जिससे हमारा इन्वायरमेंट, हमारा पर्यावरण शुद्ध साफ हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आ रहा हमारा डिकम्पोजर। डिकम्पोजर का मतलब क्या होता है? डिकम्पोजर का मतलब होता है विश्लेषण, मतलब करने का है विश्लेषण करने वाला, मतलब कहने का है कि इसमें अर्थवॉर्म और बीटल्स आएगा, जिसमें बैक्टीरिया, फंगी और डेड प्लांट आएंगे, जो हमारे पृथ्वी को भी इन्वायरमेंट मतलब क्लीन करने का कार्य करता है, ठीक है।
ओके, अब नेक्स्ट आ रहा, लास्ट आ रहा हमारा पैरासाइट। पैरासाइट मीन्स होता है परजीवी। अब ये परजीवी क्या है? फॉर एग्जाम्पल में ए मॉस्किटो सक अदर एनिमल, मतलब ये जो मॉस्किटो होते हैं वो अदर जानवरों का खून चूसते हैं, ठीक है। और फॉर सम एग्जाम्पल में आ सकता है कौन कौन सी चीज़ें होती हैं, जैसे लीच देखा होगा, टैप बार्म देखा होगा। ये हमारे जो होते हैं ये दूसरे जानवरों का खून चूसते हैं, मतलब ये अपने आप को ग्रो करने के लिए दूसरों का खून चूसते हैं, तो ये पैरासाइट्स हो गया, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि पैरासाइट का हम एक और बता देते हैं, जैसे an organism which lives in on an other organism that the derives derives it food from that organism, मतलब कहने का है ये अपने आप को रहने के लिए अनदर प्रकार के भोजन को प्राप्त करते हैं, मतलब दूसरों का खून चूसते हैं, ये अपने आप को ग्रो करते हैं। ओके, तो I hope so आपको ये समझ में आया हो। अगर ना आया हो तो प्लीज़ आप हमें मैसेज करें। And good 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 night, bye bye, take care, be happy.